देखते क्या हो यहीं उचित समय है जब तुम अपने अपमान का बदला ले सकते हो इतिहास साक्षी है ऐसा शुब अफसर बार-बार नहीं मिलता यह गोर अन्याय है अन्याय करना भी कभी कभी न्याय है भीश्म पितामा दुर्शासन कहीं आइसा ना हो कि शिकार हाथ से निकल जाएं वरना कहीं मुझ दिखाने के योगयों नहीं रह जाओगे जिस कहानी का आरम क्या है उसका अंच भी कर डालो अधर की लक्षमी के साथ ते जोरे की लक्षमी भी तो आएगी आए ना आए हमें इससे कोई मतलब नि कहेंच कि हम अगर इतने ही लालची होते तो मुझ खोल के न मांगेते निरंजन के बाप उन्हें तो साफ साथ कह दिया इच्छा हो तो ही दीज पर ना ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है हमें तो बस पहुरानी चाहिए सुनिए सुनिए जी पहलेज कैसा मिला है ठीक है मां बाबुजी कुछ कुछ नहीं है कहीं ऐसा तो नहीं कि देहेज कम मिला हो एसा हो ही नहीं सकता अरी पहदानी का बाप कोई ऐसा वैसा थोड़ी है दिवान साहब है अरे हाथी मरता है तो भी गधे से उचा रहता है देहेज में कोई कमी नहीं कियो उन्हें लेकिन मां बा कि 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 si कि ए हाँ क्योद्राइन अब अगर लाइट भी चली गई न तो तोहार घर में कभी अंधेरा नहीं हो कहां पालीकुने एक दम ठीक केती है बस बस अब कहीं और किसी की नजर न लग जाए चलो बहुराणी अंदर चलो अरे रे ऐसे कैसे जाएगी पहले द्वार चिकाई देनी पड अरे तो तुम कौन से आस्मान के चांस सितारे मांग लोगी बहुराणी कहतो दे दूंगी अब चलो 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 अजरिया लग जाएगी मेरे बनडे को कोई मत देखो नजरिया लग जाएगी मैया प्यारे को कोई मत देखो नजरिया लग जाएगी मैया प्यारे को कोई मत देखो नजरिया अब हो पीचकी कि का लगाके रख रहे हां अरे बंद करते रहे नाज गाना और फुट्या से चलो चोटे चौद्री तूम का कर रहे हो अरे हीरे को घर मा छोड़ कर एक कोईले की संगत में तुहार क्या काम हाई अभी अभी दोहर साधी हुई है तुहाग रात भी नहीं हुई है और तुम यहां और आई सन में जरक खयाल रखा करो नजर लग जाती है बुरी लोगन की अब चलो घर चलो अरे बनेमिया तुम तुम भी का गाय को खूटे से बांध कर खाथ चरने को निकल पड़े हाऊ ऐसी बादे नक्को करो जी वरना स्वाग रात से पहले ही तलाख हो जाएगी अरे बनेमिया तुमने शाधी कर लिए मुझे बताया भी नहीं वह मैं चोटे चोद किसी को हिंदूस्तान बुलाता है किसी को पाकिस्तान और किसी को कब्रिस्तान अमेरे को आपा जान आला तुले आई असल में बचपन सेच ये पोट्टा पोट्टी मेरे साथ सोए मैं हीच इनको पाली इसके वास्ते हाउ पाला होंगा ये लोगा तो मरे साथ सोया होंगा ये सब क्या है भाई चोप देखो बच्चो तुम लोगा बड़े हो गया ना जाकर दूसरे कमरे में सोओ हां है अरे तो ठीक है भाय ठीक है भाई याइछिप सो जाना शब्व को रानी ये सब के सब कब तक सो जाएंगे वाई दो तिन घंटे तो जाएंगे तब comments गले था कि इंतर लेता इन्त दwny मज़ए मज़ा बढ़ जाका ना कोई हीची का मज़ा पिशुप चाप सोजाओ यतीम बच्चे हैं इन पर रहम कीजिए रहम करेंगे तो खुदा आपको फल जरूर देंगा कोई बात ने शब्बो तुम भी इंतजार करो मैं भी इंतजार करता मैं दिदी बुलाए आजा बंदिदा बुलाए आजा मैं दिदी बुलाए आजा बंदिदा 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 बं मुहपत में दुनिया हसी हो गई है मुहपत में दुनिया हसी हो गई है मुहपत में दुनिया हसी हो गई है यह थे हमेशा यह सर नजारे यह मौसम यह कलिया यह जर्लों के धारे यह थे हमेशा यह सर नजारे यह मौसम यह कलिया यह जर्लों के धारे करने लगे हैं तभी सिफजा रेश्मी हो गई है मुहपत में दुनिया भसी हो गई है के जन्नत यह सारी समी हो गई है किर्णों के मेले फूलों के कां थी रखने लगे हैं हवाओ के पां किर्णों के मेले फूलों के कां थी रखने लगे हैं हवाओ के पां खटाओं में जैसे बज़े पासरी सी सभी वादियां शब्स नमी हो गई है कि अधिया कि अधिया कि अधिया कि सुनों जी चाए लाए आपके वास्ते अधिया अरे सुबह हो गई अरे शब्बो तु रात को जगाई काई को ना आई पहुत ठक गई थी ना जी मैं इसलिए मैं भी सो गई मैं सोची कि आप जगाएंगे मेरे को मैं भी तुमारा इंतजार करते करते योँची सो गया लेकन देखो यह बात किसी को बोलो नको कि हमारी सुहागराद यूँँ ही घुजर गई तोस्तों में बेजती होगी ना समझे की नी समझे है हाओ समझ गई कोई तो सिर्फ हाए बोल देना सिर्फ हाए बोल दूँ हाँ हाए बोलने से सब काम हो जाएगा बन्ने मियां अरे ओ बन्ने मियां ये लो कबाब में हड़ा आ गया हिलता हुआ मर्द होकर और पो जैसी हरकत करता है अरे ओ बन्ने मियां चौदरी साब जल्दी से बुला रहे हैं क मौत क्या फुरिष्टे की तरह बातें नक्यों करो जी जिस हाल में हो चले आओ अरे कल्प की रात हमारी सुहाग राती हम बहुत ठक गए हैं हम जरा नहाद होकर फ्रेश होकर आते हैं जिता की लक्निया तक महली हो गई शेट जी रामोतार मर गया क्या वेचारा आजा अब कर जाता है तो में दिल भराता है फिर मुस्से धंदा नहीं होता चलिए मुक्या जी जबकि असली धंदा तो अब शीरू करेगा यह तो मेरा बच्पन का दोस्ता मेरा नंगोडिया यार पूरे काम है इस जैसा शरीफ आद भी कोई नहीं था रहे कोई नहीं था बार बार एक बात कहता था कि मरने से पहले तेरा कर्दा पूरा करके जाओगा चादरी जी पूरा करके जाओगा इसकी इच्छा पुरी नहीं अब उसकी आत्मा को कितना दुखो रहा होगा कितना थुखो रहा होगा जुमतार हाँ हाँ एक बात बोलो भाबी वो क्या है की अरे नमस से पुजा रही ती आयूश्मान भवा अच्छा हुआ कि आप वकील है और भाहिया कि शादी आप से हो गई वर्ना वर्ना वन्दना शाम हो गई है, यह कोई नाने का वक्त है चाननी राथ हो, तो नाने में और भी मज़ा आता है अच्छा हो, बात कुरी कर दे, यह क्यों अच्छा हो कि मेरी शादी तेरे भाईया से हो गए बात यह है, कि भाईया पर बहुत सी लड़किया मरती थी एक थी राधिका, उसने तो भाईया के लिए अपनी जान ही दे दी आप दोनों की शादी हो गई, तो बहुत अच्छा हुआ, बना पता नहीं कितनी लड़किया जान दे दे थी चेर्श आपने दे लिया? अरे साही, थोरा थोरा पीना अच्छा नहीं लगता आप लोग और लेंगे, तो फिर ठीक है यार सही पहले मैं शडाब छूता तक नहीं था मैंने एक फिल्लम भी बनाई, फिल्लम का नाम शडाबी उसका कानी भी यह था कि बाबा शडाब मत पियो मगर वो फिल्लम इतनी बुरी तरह फिलाब हुआ, कि मैं खुद शडाब पीने लग जया देखो न, फैक्टरी बेजना पर रहा है, आखरी कीमत 30 लाख रुपया, बस बैंक से तुम्हारा 20 लाख रुपय का लोन सैंक्शन हो चुका है अगर कहिसे तुम 10 लाख रुपय का इंतजाम कर लो, तो एक हफ़ते के अंदर तुम इनकी फैक्टरी के मालिक बन जाओगे इतनी जल्दी 10 लाख रुपय का इंतजाम? अरे साही, तुम तो इंजीनियर्ड भी है, फैक्टरी तुम्हारे इलाके में है, तुमको लेबर प्रॉब्लम भी नहीं होंगा, बेरे से ज्यादा पैसा कमाएंगा भाई ये तो है, लेकिन उझे 10 लाख रुपय देगा कौन? देख बेटा, तिरे दहेज में 1,30,000 रुपय का कुल समान आया है, वो भी खीच खाच कर जोडने से इतना बनता है, तुई सोच बेटा, ये भी कोई दहेज हुआ, हम तो ये सोच कर खुश थे, कि शेर का शिकार करेंगे, लेकिन हमारे नसीब में तो निकला मरा हुआ चू मिरंजन ने कहा था, उसको बोलो, अरे मिरंजन कोई लाट साब है, जो उसे नहीं बोलूगी, बोल बेटा, परोसी का घर किराय पर लेलू, दहेज रखने के लिए, अरे बेटा, इतना तो सोचा होता, कि बच्चा भी जब तक मूँ खोल के रोता नहीं, उसकी मा तब तक उ अरे, तुम हो, अरे, क्या हो गया है, देख बेटे, बात अभी पूरी तर से बिगडी नहीं, जरा आका से काम लेना होगा, समझ लो, सर्सुराल एक कुवाँ है, भी एक बाल्टी, बाल्टी को कुवे में डाल दो, पाने को खेंचते रहो, खेंचते रहो, देखा मा, पिता का बहु, मैं के जाथो, बहुत संदर लगरी, चलो जल्दी चलो, पल्लू छी करो, आरा उंसे चलो गहुरानी, हाँ, समहल के, जल्दी वापस आ जाना, हाँ भावी, यादे द्वार्चिकाई के दिन तुम मुझे कुछ देने वाली थी, हाँ, लेकिन आपने कहा था कि बाद में मांग लूँगी, मगर आपने तो कुछ मांगाई ने, आज मांग लू, भावी अपना ये माम ठीका मुझे देदो न, इसके लावा कुछ और मांग ली भावी ता, ये उसकी मां की निसानी है, अरे निसानी है तक क्या हुआ, क्या ये इसे खा जाएगी, बहु का जब जी करेगा पहनने का ये उसे वापस दे देगी, अब ले दे के एक ही तो भावी है विचारी की, अब तुम भी बताओ न बहू, तुमसे न मांगे तो और कि उसे मांगे भाला, ठीक है, वापस आकर देदूगी, अरे तुम्हारे यहां आने तक कौनसी यहां बैठी रहेगी, आखिर ये भी तो सुस्रार जाएगी, दस बार तो खबर आ चुकी है कि जल्दी आजा, और हम है कि भावी के मोह में पड़े हुए हैं, लेकिन इन्हे तो देखा, कितनी खुश हो गई बैचार, मा, कैसी लग रही हुँ मैं, अरे वाँ, क्या जच्रा है इस पर, बुरा मत मान ना बहू, चाहे जितना भी रोको, सही चीज, सही जगा पर पहुची जाती है, चल्दू आओ, बीटिया, चल्दू बैटो अरे डाडी घर में है, यह काई काई बन करो, अपने छस पे नहीं आने वाली दीदी आ गए, पिताजी जी जाजी और पूजा दीदी आ गए, सिर्फ छोड़िया ना आप जल्दी से चाहिए, अरे पर तू कहाँ चली, मैं अभी आई नमस्ते पिताजी, आओ बेटा आओ, आज सुबह से ही छत पर कवा बोले जा रहा था, यह लीचे पिताजी अरे इसे खतम भी करो, क्या इन्हें दर्वाजे पर ही रोके रखोगी? अंदर जाने की इजाज़त तभी मिलेगी, जब जी जाजी कुछ रिश्वत देंगे, यानी दुआर चिकाई यह लो एक सिक्का, वो भी खोटा, कुछ नहीं चलेगा अरे ओ, जी जाजी, उधर नहीं, इधर यहाँ बैठे जी जाजी, तरफ साबुन हम लगा देते हैं जी जाजी, पीक की तरफ साबुन हम लगा देते हैं इसमें कोई शरारत तो नहीं बिल्कुल नहीं अब आपको दी लगा लीजिये पिताजी, मैं आपसे कुछ बात करना चाहता हूँ, कहो बेटे जैसे कि आप जानते हैं, मैंने इंजिनियरिंग पास करने के बाद, कहीं नोक्री करना नहीं चाहाँ मैं एक फैक्ट्री खुरना चाहता हूँ, इसके लिए मैंने बैंक से 20 लाग रुपे के लोन भी पास करा लिया है वाँ पेटे, ये तो बहुत अच्छी बात है अब इसमें 10 लाग रुपे अपने लगाने होंगे अगर ये काम हो गया तो फैक्ट्री तीन-चार मैने में ही शुरू हो जाएगी फिर तो सारा रुपे एक साल में ही वापस आ जाएगा अब कहीं हाथ पहलाने से बहतर मैंने सोचा कि क्यों ना पहले आपसे यी बात की जाएगा बेटे, आदमी अपनों से अपनी बात नहीं करेगा तो किस से करेगा लेकिन जहां तक रुपेओं का सवाल है बेटे, इतने रुपे हमारे पास नहीं अगर आप अपने रिष्टेदारों से ले लेंगे तो अब तक सिर्फ इतनी इज़द बाकी रह गई है कि हमने किसी के सामने हाथ नहीं फैलाया अगर तुम लोगों के लिए हमने किसी के सामने हाथ फैला भी दिया तो उसका नतीजा कुछ नहीं निकलने वाला बेटे जब बड़ा पेड गिरता है न तो उसे सहरा देकर खड़ा करने वाला कोई नहीं मिलता सारे लोग उसकी लकडियां काट काट के घर ले जाने की ताक में लगे रहते हैं फिर आज कल के रिष्टेदार भी तो ऐसे ही है बेटे निरंजन बाबू अगर आपको रुपए के लिए ही शादी करनी थी तो मुझसे कर लेते मैं 10 लाग दे देती तो अब शादी कर लेते हैं लाव 10 लाग ना बाबना कोई मुझे पहली बीवी बनाएगा तब इतनी कीमत चुकाऊंगी दूसरी वीवी तुम्हें सप्री हूँ ही क्यों अगर तुम्हारे पास सचमुष 10 लाग रुपए हैं तो दो ना तौबा कीजिए अगर इतने रुपए मेरे पास होते तो मैं अभी कोठे पर नहीं कोठी में नजर आती चलो इतने रुपए ना सही कुछ तो बचा कर रखाई होगा कुछ तो बचा कर रख नहीं पड़ेगा परना बुड़ाबे में सितारा भाई की तर पानी लगाते रहना पड़ेगा निरंजन बाबु का पेगाम है कि वो वापस अपने काउं चले गए उन्होंने और कुछ कहा जी और कुछ नहीं कहा आप कौन है आप मेरे बार में नहीं जाने तो बेतर है अधाब अगर दस लाख रुपे देने की हमारी हैसियत होती तो निरंजन बाबु आज हमें इस तरह छोड़कर नहीं चले जाते पिता जी कल में वापस जाना चाहते हूं इस तरह नहीं जाते बेटी परना लोग ये भी कहेंगे कि पेटी हमें बोज लगने लगी इसलिए हमने उसे पॉरन पीछे-पीछे भेज दिया लोगों का काम है शादी में शामिल होने लेकिन रिष्टों को निबाने का काम हमारा तुम बेटी तो बहुत अच्छी हो लेकिन उसे अच्छी तुम बहु हो तुम बार-बार यह एहसास दिलाती हो कि तुम जैसी अउलाद को पाकर यह दीवान कंगाल नहीं रहा धन्वान बन गया है नहीं हां पिताजी का ख्याल रखना झाल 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 जिदी आप ससुराल नहीं गई कोई आएगा तभी तो जाओंगी मैं कोई ऐसे घर की नहीं कि खोदी अपना सामान उठाके उठलू की तरह ससुराल चली जाओं इस तरह तो अगर ये जाना भी चाहेगी न तो भी नहीं भेजूगी भाई हमारे घर कोई खाने पीने की कमी है क्या जो हमें बोज लगेगी क्यों भाबी आपको कोई पहुचाने भी नहीं आया तीवान साहब ने जवान लड़की को अकेले ही भेज दिया भाई खानदानी लोगों की बात ही निराली होती है अरे ये क्या भाउरानी अरे इस घर में खुद का बोज उठाना मुच्किल है उपर से तुम ये बोज उठा रही हो नहीं नहीं बने मिया ठीक है मैं नहीं हो क्या इस बोज को उठाने को आओ चोड़े चोदरे बाउरानी आई है आप इस तरह अचानक हमें छोड़के चला है मैं तो बुरी तरह से घबरा गई थी पता नहीं क्या हो गया दिवान साब से नहीं पुछा कर क्या हुआ द्यारी की जो हालत है वो उन्होंने आपको बताई दी थी वो कभी जूट नहीं बोलते हैं मुझे क्या मालूम था कि वो अंदर से इतने खोक ले हैं वरना एक एंजिनियर को 10-15 लाग देने वाले बहुत मिल जाते हैं लेकिन आप लोगों ने तो पहले रहेज की बात बिल्कुल नहीं की था सोचा था दिवान साब है बिन मांगे ही बहुत कुछ मिल जाएगा हम अब्ले आपना माइकाान फिसा लिख दियरा जा चुक है उसी से तो हमारी शादी हो पाई है उससे बेचा भी तो जा सकता है तो फिर रहेंगे कहां और अभी नेहा की शादी भी तो कराने सबको अपनी अपनी जिनता है तो रहे मेरी वीजु समझ में आएगा मैं वही करूगा तो क्या रुप्यों के लियावा जिन्दगी का और कोई मकसद नहीं नहीं हम कम पैसों में भी अपनी जिन्दगी खुशी खुशी बिता सकते हैं और वक्त आने पे हम अपना सपना भी पूरा कर सकते हैं कि वक्त आता नहीं लाया जाता है कि आहिंगा कि अभाव कि अखु मिशंच दॉन कलपिता के सर में इतना दर्द है कि वो तड़प रही है इसलिए आज का खाना तुम ही बनाना जी हाँ सुना तुमने तुम्हारे बेटे ने बाल्ती को कुए में लटका कर देख लिया चुनलू भर पानी नहीं निकला जिसमें तुम ढूपकर मर सको हर बात खूं फिर के मुझ पर ही क्यों आ जाती है क्योंकि तुम्हें शॉप चर रहा है था ना कीवान साहब का समधी बनने का है अरे सुन रहे हो कि बहरे हो अरे हो सकता है बहु कुछ शुप समाचार लाती ना तो निरंजन उसके कमरे से गुस्से से बाहर नहीं निकलता अब तो मुझे कोई और आस्ता नजर नहीं आता तुम ना बहुत जल्दी थंडे पढ़ जाते हो वह कैसे अरे तुम्हारी अंग अधर तो असाने से निकल जाता है लेकिन बहु वह खुद ही निकल जाएगी वह कैसे अरे पानी भी बून बून गिरे न तो पथर कर जाता है और अपनी बहुत तो मिटी की बनी है पहली ही बारिश में गायब हो जाएगी आया बहुरानी पड़ा दुख दिना नतनियने पोलिये आप टेबल पर खाना लगा दीजे मैं हात मुद्खर आते हो अच्छा खाना आज भाबी ने खुद अपने हाता से बनाया है लो बेटा यह लो अरे भाइया को भी दो ना सबसी यह ले बता यह लो पिता अरे रे रे इसमें नमक कितना जादा हो गया हाँ अरे बहु तुम्हारा बस चले तो हमें जहर चटा दो माजी नमक कुछ ज्यादा हो गया क्या कुछ नहीं बहुत ज्यादा हो गया पारी दे छोटी पारी जल्दी अब क्यो ज्यान निकल रही है खुद ही तो बिना मा की बेटी को उठा कर लिया है अरे मा होती तो बेटी को खाने पिने के तौर तरीके सिखाती न सब तुम्हारा एक अधरा है भोगो अब मेरे तो यह समझ में नहीं आता कि सारी बाते घूंप फिरकर मुझ पर क्यों हाजाती है माझा मैं फिर से खाना बना दो बस बस रहने दे बहूं खाना हम बना देंगे तू सिर्ब बरतन साफ कर दिया कर जी याद रहे मैंने बरतन साफ करने के लिए कहा है तोड़ने के लिए लही कि बाबा की बितिया में पराई जड़ जड़ में दी है तस्वन था काहे को रोए बाबन मोरे छोड़ चली मैं अपना हाई दैया बैचारी के हातन की महेंदी तक नाहीं छूटी है और इतना ठेहर सारा काम बाप रे बाप इतने वर्तन आओ लगता है चौदरायन ने प्रोसियों के बर्तन भी इधर चिमंगा लिए क्यों हमारे अपने घर में बर्तन कम है क्या वैसे भी अपना काम खुदी करना चाहिए काम करते रहने से सेहत भी ठीक रहती है और रात को नीद अच्छी आती है और एक बात तुम दोनों कान खोल कर सुलो हबर्दार जो मेरे घर के मामले में तांग अड़ाई तो समझें अरे इतने हैं बर्तन दे दिये हैं अरे मैं तो और देने वाली थी ताकि रात भर घिसती रहे वैसे भी निरंचन रात भर आने वाला नहीं है वह कहां गये है बैंक मैनेजर से मिलने गया होगा इसी महराणी की वज़े से तो सारा मामला खराब हुआ है मैनेजर को पटाने के लिए दारू वारू पिलाएगा और सुबहे को लोटेगा मा खाना तयार है अच्छा चाहाँ मा उसे मत खाना वो कलका है और बिल्ली ने भी उसे जूटा कर दिया है अरे तो क्या इसे फेंकेगी इन्हें बुरा लग रहा है तो डाल दे इनकी थाली में भूं फिरकर सारी बाते मुझ पर ही क्यों आ जाती है अरे मेरे कहने का मतलब यह था इसे बहुत खा सकती है के नहीं आ उसके लिए रख दे विल्ली का जूठा खाएगी तो बिल्ली की तरह बेवफा हो जाएगी तब यह घर भी जल्दी से चोड़ देगी कर साल कर दो विए जरुषा पहु क्या बात है मा जी, मैं आप लोगों से कुछ कहने आयों। कहो, मुझे मालूम है कि मैं जितना सहूंगी, आप उतना ही ज्यादा जुल्म करती जाएंगी। फिर भी मैं आपका हर जुल्म सहती जाओंगी। अगर आप ये सोचती हैं कि आपके जुल्म करने से मैं ये घर छोड़ दूँगी, तो आप ये गलत सोच रही है। एक बात याद रखिये, मैं इस घर में कोई शोभा की चीज नहीं, जो बाहर निकाल कर फैक दी जाएं। मैं इस घर की दीवार या छट भी नहीं, जो तोड़कर नहीं बना ली जाए। मा जी, मैं तो इस घर का आंगन हूँ, जो इस घर से कभी अलब नहीं की जा सकती। देखा देखा, कैसे मुँपर चोट करके चली गई। सब तुम्हारी वज़े से हुआ है। मैं यह समझ भी नहीं आता कि हर बात घूम फिरका मुझ पर क्यों आ जाती है। सबसे पहले तुम ही गए थे न उससे देखने और आकर बोले साथ-शाथ सरस्वती है। अभी का रूप देखा, तुरका लग रही थे। अब तो इससे निरंजन से ठीक कराना होगा। भला क्यों मैं मुखडे से घुंगेता उठाओ। भला क्यों मैं आचलता परदा गिराओ। अजे तुम जैसे दवाबाद देखनों के लिए मैं ये दिल क्यों लुटाओ। ये जा क्यों लुटाओ। क्यों लुटाओ। क्यों लुटाओ। क्यों लुटाओ। क्यों लुटाओ। क्यों लुटाओ। तुम तो परदेती हो तुम तो परदेती हो। क्यों लुटाओ। क्यों लुटाओ। ये है रेन बसीरा आकी रात बिताती हो। क्यों लुटाओ। क्यों लुटाओ। क्यों लुटाओ। क्यों लुटाओ। कोई निर्मोही, कोई बेदर्दि, कोई रस्या है, कोई मत वाला कोई निर्मोही, कोई बेदर्दि, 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 कोई बेदर्दि में खाते हो, सुभात वेडे अपनी अपनी घर लोट जाते हो तुम तो परदेसी हो, तुम तो परदेसी हो, तुम तो परदेसी बिन खूलों की, बिन रंगों की, बिन खुश्बों की, मैं हुमित डाली कितने आशिक लेकिन मेरा जाते दोमर खाले, बिन खुश्बों की, मैं हुमित डाली तुम राजों की तनहाई में, दिल और जान लुटाते हो, दिल और जान लुटाते हो सुमसरे दे अपनी अपनी घर लाज चाहते हो, तुम तो परदेसी तुम तो परदेसी हो, तुम तो परदेसी ए परवानू, शाम ठले तुम, इचिती हुए आचिरू ये है रेन बसीरा, आपिरा मत बिताते हो, तुम तो परदेसी हो, तुम तो परदेसी तुम तो परदेसी हो, तुम तो परदेसी तुम तो परदेसी तुम तो परदेसी हो, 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 तुम तो परदेसी नहीं जब मैं अंदर गया तो उसका खून उचुका था यह साच है कि मैंनुधार कोटे पे गया था यह गलती मेंने कि लेकिन मनों मैंने उसका खून नहीं किया कि कि मैं तेभिर साल्जश सफे कीmüş है मं सय तो ने चाहता म्म कुछा चलिए मेडम मुलाकात का उर्ष खख्थ वह चुका Хि पूच मैös मर नहीं चाहता मैं मर नहीं चाहता पुज्पा मरना नहीं चाहता है मैं मरना नहीं चाहता है मचा हो तो आपके बेटे को भासी के फंगते से बचा सकता अएएए आएए आएए आपके ले आपके लेए नहीं जैज लेए पर कौन है अब अजी तुम्हें आम खाने से मतलब है पेड़ किनने से आपकोई भीए अगर आप मेरे बेटे को मचा सकते तो बचा ले उसके लिए आप जो मांगें हम देंगे सोच लिजे हम तेमत कुछ ज्यादा ही मागने वाले हैं जरूर देंगे बुलिए क्या चाहिए रुपया पैसा जमी ज्यायदार बुलिए बुलिए मुझे एक रात के लिए आपकी बहु चाहिए क्या है एक बुढ़े बाप के लिए जवान बेटे की लाश से भारी और कोई चीज नहीं होती अपने इन हाथों की ताकत को समाल कर रखिये वरना अपने बेटे की लाश कैसे उठा पाएंगे अब तो इन कांधों पर शॉल भी नहीं रख पाते फिर बेटे की अर्थी कैसे रख पाएंगे वैसे भासी से ज्यादा तकलीफ नहीं होती सिर्फ गर्दन जरा सी लंबी हो जाती है और जबान जबान थोड़ी सी बाहर आ जाती है लेकिन घबाने की कोई बात नहीं है चौदरी साहब आपको ज्यादा परेशानी नहीं होगी क्योंकि कफन और लक्रियां तो आप खुद बेशते हैं अगर आप अपने बेटे की जिन्दगी बचाना चाहते है तो यह रहा मेरा पता और याद रखिएगा परसों अदालत का फैसला है और कल की रात हमारे और आपके फैसले की रात होगी है माँ मेरे बेटे को बचा ले वही तो मेरे कुलकटी पके है हमारे बुड़ा पे कसार हो नहीं रहा तो क्या रह जाएगा हमारे पास माँ हमें इतनी बड़ी से जलमते है चौदरी जी आपको पहले से ही ब्लड प्रेशर की बीमारी है आप जड़ा ख्याल कीजिए वरना मर जाओंगा तो अच्छा योगा है मुझसे भी निदंजन की लाश देखी नहीं जाएगी उसे पहले मैं जायर खालूगी माँ अब तु ये मेरे बेटे को बचा सकती है तु ये मेरे बेटे को बचा सकती है अगर तु अपने पती की जान बचाना चाहती हो तो एक ही रास्ता है तुम अपनी इज़त की बली चड़ा दो तुम्हारे नहीं कहने से कुछ नहीं बदलने वाना सोच लो तुम्हें अपनी इज़त चाहिए या अपने पती की जान इज़त एक बाद चली गई तो वापस नहीं मिलती तो फिर अपनी इज़त संभाल के रख मर जाने दे अपने पती को लेकिन याद रखना जान भी एक बाद चली गई तो वापस नहीं मिलती ये भी याद रख निरंजन की मौत के बाद इस खांदान से चितनी भी लाशे उठेंगी उसकी जिवदार भी तू होगी सारी बरपादी तुम्हारे हैस्से में लिग दी जाएगी भूल गई वो कस्में जो तुमने फेरे लेते वक्राइती भूल गई बहुत कम है चल्दी पैसला करो तुम्हे क्या चाहिए इजब या सुहाद इस्जद या सुहार जैसा हाल हुआ तच पूछो तो नारी जीवन एक महंदी का पूटा है सच पूछो तो नारी जीवन एक महंदी का पूटा है कदम कदम पर इस अवला को हर रिष्टे ने लूटा है हर रिष्टे ने लूटा है सच पूछो तो नारी जीवन एक महंदी का पूटा है इस तरह क्या देख रहे हो? वो जिस आग में चलने गई है ना सी आग में भस्म का तो तूट ना जाए चूड़िया इसकी मांग ना सोनी हो जाए अपना धर्म निभाने को चुप चाप चली है ये हाए महंदी की लाली का नारी कैसा मौल चुकाती है अपनी अर्थी को जीते जी अपने आप उठाती है इसका कोई दोश नहीं पर भाग ही इसका पूटा है कदम कदम पर इस अबला को हर रिष्टे ने लूटा है हर रिष्टे ने लूटा है सच पूछो तो नारी जीवन एक महंदी का पूटा है महंदी का पूटा है आएए कमें प्लीज करें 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 अगर मैं आपको बहुत पसंद आगी थी तो मुझे अपने प्यार में इतना पागल कर देती कि मैं आपके पास भागी चलिया थी तब आपकी मर्दानगी की जीत थी लेकिन ये क्या किसी को सफेद कफन पैना कर अपने पास बुला लिया ये आपकी मर्दानगी की हार है हाँ हाँ ये आप मेरा ये अल्बम देखिए मैं अभी आता हूं सुनिया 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 चलिये बाहर आपका टांगा खड़ा है देखिए आप यहां से बाइस सच जा रही है और कल निरंजन भी अदालत से बाइस सत रहा हो जाएगा आप फिकर मत कीजिएगा ठीक है जाए कंगा जलसी पावन है पर किस किस को समझाएगी हर खिड की हर दर्वाजे से एक उंगली उठ जाएगी सीता बन कर भी नारी को चेह मिलाना जीवन भर बाहर है रावन की जिंता और घर में है राम कड़ इसकी लाज तो बच गई पर विश्वास कदर पन तूटा है हर रिष्टे ने लूटा है हर रिष्टे ने लूटा है सच पूछो तो नारी जीवन एक महंदी का पूटा है एक महंदी का पूटा है बड़ी साफ सुत्री लग रही नहा दोकर आई होगी महंदी तोटी पिसी जनी घुली रजी तब रंग लाल हुआ होरत का भी इस दुनिया में महंदी जैसा हाल हुआ महंदी जैसा हाल हुआ महंदी जैसा हाल हुआ जैसा हुआ और पाए गए सबूतों की रोश्णी में यह साबित हो चुका है कि निरंजन चौदरी बेगुना है लहाजा अदालत उन्हें बाईज़त रहा करती है और सितारा पर जोहरा बाई के खून का मुकदमा चलाने का हुक्म देती है धन्हें की हुक्तौतों का कौन था व आदमी कौन वही जिसके पास तो एक रात के लिए गई जी तुकुर तुकुर अब देख क्या रही है गई थी या नहीं बॉल था गई थी इसे शर्म क्या आएगी अरे वैश्या भी बाजार में निकलती है ना तो चहरे को आचल से ढख लेती है पर यह तो ऐसे गर्दन उठाकर चल रही थी जैसे कोई किला फतर करने जा रही हो मैंने जो कुछ किया इस घर को और आपको बचाने के लिए किया इसलिए भगवान को त और उसने इसी छुआ तक नहीं अरे अगर वो इतना ही दूद का दुला था तो रात कोई तुझे अपने घर क्यों बुलाया यह मुझे मालूर नहीं और तू उसे कब से जानती है मैंने उसे पहले देखा तक नहीं कोई आदमी रात के अंधेरे में घर आकर ऐसी ही कह देग साफ साफ क्यों नहीं कहती कि तेरे पेट में जो बच्चा पल रहा है वो भी नाजायज है खवरदार जो मेरे बच्चे को नाजायज कहा तो आप जो इल्जाम मुझे पर लगा रही है वो नाजायज है क्या सुबूत है तेरे पास, कि तेरे पेट में जो बच्चा है वो निरल जंका है, हाँ हाँ दे सबूत, अगर आपका बेटा आपसे सबूत मांगे, कि वो जिसे बाप कह रहा है सचमुच उसका बाप है, तो क्या आप सबूत दे सकेंगी, आप दे सकेंगी, कि दुनिया की कोई भी मा इसका सबूत नहीं दे सकती तो फिर मुझसे ही क्यों ये सबूत मांगा जा रहा है इसलिए कि तू यहां से रात भर गायब थी हमने तो कोई ऐसा कुकर्म नहीं किया आप ही कहिए कौन विश्वास करेगा कि कोई रात भर काजल की कोठरी में रहे और रामसादी आववारा बचलन तुझे यहां रखकर मुझे अपने कुल और खांदान पर दाग नहीं लगाना चल निकाल यहां से नहीं नहीं मैं इस घर से नहीं जाओंगी आरे तुम घड़ी क्या देख रही हो निकालो इस चुड़ें का बहार चल निकाल इस घर से मुझे आप अपने से दूर मत कीजिए चोटे चौधरी कम से कम यह तो सोच्छो कि अब माँ बनने वाली है तो क्या करूं किसी और के कलंग को अपने मां थेका ठीका बना लो थीक हो आ तेरे साथ कुल्टा हरामजादी चल निकाल बहार करो इसे क्या कहा था तुम्हें इस खर से नहीं निकाल दिया न याद रख चौधराइन वो नागिन है जो एक बार टस लेना उसके जहर का कोई लाज नहीं अरे सारी दिये जला दे चारों तरफ उजाला ही उजाला हो पॉटर जाता मैं वो डाली के जिस्सी मैं उड़के गई थी वहां लोट कर तो ना अना था मैं हसाती है महंदी, रुलाती है महंदी, बनाती है महंदी, मिटाती है महंदी, बनाती है महंदी, मिटाती है महंदी आपने कहा था ना पिता जी कि मैं बहुत अच्छी बहु हूँ अच्छी बहु तो वो होती है जो डोली में ससुराल जाए और अर्थी में वापस लॉडती है मेरी तरफ देखिये ये लाश बिना अर्थी के ही वापस चलिया ही पुझा पुझा मिटी अच्छी हम बच्चे को नहीं बचा सके लेकिन पुझा खत्रे से बाहर है वह अभी बेहोश है घबरानी की कोई बात नहीं अजी कहना क्या है सारे शेहर में ढोना पिटवा दीजिए के बात पक्की हो गई है यह किसका चुकन जा रहा है आलूम नहीं निरंजन बाबु की शादी तै हो चुकी है वह इन्हें पाच लाग क्या दिला रहा हूं जेवर और सामान दो लाग का ऊपर से हां अरे आपका संदी कौन है जरा ये भी तो बता दीजिए स्वासजी शहर के सबसे बड़े अमीर सेट सूरजमल 10 जुलाई को बारा क्या हथ से जाएगी चलो उठो जी आजा बेटे निरंजन आओ पंड़े जी अरी चलो लड़कियों लगता है मैं किसी शुब घड़ी में आया हूँ शायद बंदना बेटी का शगुन जा रहा है जी नहीं ये निरंजन की शादी का शगुन जा रहा है रास्ते से हट जाएं जगुन को जाने दें अगर मेरी बेटी से कोई कलती हुई हो तो मैं उसकी तरफ से क्षमा मांगने के लिए तयार हूँ मैंने आज तक सिंदगी में कभी किसी के सामने सर नहीं जुकाया लेकिन आज आज आपके सामने सर जुका रहा हूँ और अपनी पगड़ी आपके चर्णों में रखता हूँ अंगाल आदमी की पगड़ी और उसके सर की कीमत खोटे सिक्की से ज्यादा कुछ नहीं होती जैसे अत्तर को रुई में भिगो कर कान में खोस लिया जाता है ना वैसे आप मेरी भी बात अपने कान में खोस लें आपकी पुजा मरे तो मरे हमें कोई चिंता नहीं हां अगर कफन चोटा पड़ जाए और लकड़ियां कम हो जाए तो किसी को भी भीजवा दीजेगा दान में दे दूंगा चलो जी आओ विटे आओ जाओ विटे याओ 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 बन्ने चलो मैं पुजा को इस घर में रख लूँगा एक नेक शर्त है नेहा भी मेरे साथ रहेगी और मेरी सेवा करेगी इससे आपकी शान भी बढ़ जाएगी मेरी बीवी और रखेल आप दोनों के बाप कहलाएंगे समझ में नहीं आता तो मैं कुट्दा का हूँ या सुबर तुम धवायव के कोठे पे जाते तो हो ना वहां एक कोना है जहां लोग बरसों से पान खाकर थूकते हैं तो उस कोने से भी ज्यादा गंदे हो तूकने के लाएक भी नहीं आज हमें पहली बार बेटी का बाप होने की सजा मिली है जब छोटे बड़ों पर हाथ छोड़ देते हैं न तो आस्मान भी इन तक काम लेने की कसम खा लेता है चलो बेटी पुजारी जी आज अदालत में तलाक का केस है वहां बहुरानी पर जी भरकर की चड़ उचाड़ा जाएगा पचारे शरीफ लोग हैं उनकी इज़त की तो मुसीबत में शरीफों की कभी इज़त नहीं घटती जला भी डालो सोने को मगर कीमत नहीं घटती मिलोर्ड एक आरद जब किसी की धर्मपत्नी बनती है तो वह अरधांग मी कहलाती है यानि कि आधा अंग और जब किसी इनसान के आधे अंग पर कोन हो जाए या सर जाए तो उसे दुनिया का कोई भी डॉक्टर नहीं बचा सकता लेकिन आपका कानूल उसे बचा सकता है उस से उसकी धर्म पतनी से तलाक दिलाकर रड़ Miyaa दर्म और पतनी दोनों के ही नाम पर शरी और भी मेरिकी तरह होती है जैज शाओं जीती जाकती मौत है वह मैं जाया है यहीजा है कि मैं आदालत से निरें चोई कि लिए जीवन दान चाहता हूं और यह तभी मुम्किन है जब इसे उस वेश्या से तलाक दिला दिया जाए कि मिलोड इससे पहले कि इस केस की कारवाई शुरू हो मुझे इस अदालत से कुछ कहना है इजाज़त है निरंजन चौधरी को पूजा से तलाक चाहिए हम वादा करते हैं कि जिन हाथों पर उसमें महंदी लगाई थी उन्हीं हाथों से वो तलाक के काकजात पर दस्तकत करेगी लेकिन हमारी शर्थ है कि यह केस यहीं ख़तम कर दिया जाए लेकिन आप ऐसा क्यों चाहते हैं तुलसी का पौदा अगर अच्छा नहीं लगता हो तो उसे घर से निकाल दो लेकिन उसे इस हालत पर न पहुचा दो कि वो न पूजने के लाइक रहे और न जीने के हमें इन चीजों से कोई मतलम नहीं रही तलाक की बाद तो वो हम कोड से ले लेंगे मिलोड ये पूजा से सिर्फ तलाक ही नहीं भरी अदालत में उसकी इज़त पर कीचर उचाल कर उससे जीने का अधिकार भी चीनना चाहते हैं और ये इजाजत मैं इन्हें कभी नहीं है मैं तुम्हें आखरी बार पूछता हूँ तुम ये केस वापस लेते हो या नहीं वकिल साहब आप सच कह रहे हैं बिलकुल सच खुद जसाब इस बात की गवाई देने वाले हैं कि दीवान साहब अदालत की मर्यादा को भंग कर रहे थे और अंकुष चोदरी ने सेल्फ डिफेंस में गोली चलाई इसलिए चिंता की कोई बात नहीं अंकुष साहब कि भी नहीं तूटी यह तो सब प्रभू की लीला है लोग केते हैं कि मुसीवत कभी अखेले नहीं आती अब बिजारी पुझा कोई ले लोना पहले उसके पेट का बच्चा मरा पहले उसका तल्लोक हुआ और अब बिजारी के पिदाशी गुजर गये कि यह देखो यह दुलन के साड़ी है कि रहे दुलन के गहने राम नाम सत्य है राम सत्य है छर छर बैती है तस्वन था कारे को रोएं तावल होरें छोड़ चली मैं अपना दुला राचा हो या रंक होई पेटी अपने वचनों को जरूर निभाना जो इसे नहीं निभाता न वो पाप का भागितार बन जाता है पेहली फिरी का पेहला बचन है मेरा पती पर हमेश्वन जैसे नहीं मेरा पती पापी है राक्षस है मेरे साथ ससर श्राप है अभी शाप है पीज पिदेगा पीजा बचन है मेरी घर की मरियादा बढ़ाओ मैं उस घर की मरियादा को मिट्टी में मिला दूँगी जाता बचन है बच्छे की मेरे को आगि मढ़ाओ मैं उस घर को पांच बना दूँगी जहां अब कोई खुशी जन नहीं लेगी पांच बिफिले का आजवा बचन है दिहला अश्मिये को आरूप अधरों में मा दूरके का रूप धरूँगी ज़्विफिले का छट्वा बचन है मैं उन लोगों को तिल तिल मारूँगी ज़्विफिले का छट्वा बचन है जब भी मरूँ तो सहागत करूँ मैं तो मर चुकी हूँ मैं उनको तबाह वर्बात कर दूँगी मुझे 40 किलो लगनी चाहिए अपने लिए? हाँ छट बनाने के लिए के जलाने के लिए? जलाने के लिए हाँ अपने चिता जलाने के लिए पहले से लखड़िये कठी करें अभी मेरी मर्दे की उमर नहीं है अभी दो साल पहले मेरे बात ने दूसरी शादी की है हाँ फिर तो उनको मबारक बाद देनी चाहिए का मिलेंगे वो अपने बाप से बिलने गए है यानि कि उनके बाप भी जिन्दा है लगता है कि पूरे खांदान ने आवे है आत पी रखी है ये पंड़ा जी आज कल शादी कराने का दंदा बंद कर दिये क्या अरे उनका मीनों के च अरे तो लोगे कैसे वजन कहा है तुमारे बाप दादा की तरह चलता फिरता वजन है मेरे बाद दिखाओ तेरे को ये बताओ तुमीने वजन की जरहां क्यों इस्तेबाल करते हो ये लोगा रात बर जागते रहते हैं दिन भर काम करेंगे ना तो ठककर जल्दी सो जाएंगे और फिर उसके बाद मेरा सपना पूरा हो जाएगा काहां वो पोटे उनसे बहुत वजन उठाने को लगाई क्या वो छोटे बच्चे हैं उनसे इतना काम न को लेओ कि उनका कचुमबर निकल जाए पोटे सच्मुश्स हो गये जाके खुदिश देख लो हैदराबाद का छिडिया घर दिखता था लेकिन आज आगरे का ताज महल लग रहा है श्यपो बन्ने मेरा दिल कर रहा है कि तुमको नहीं हाथ नको लगाओ मुझको काई कूँ आज मैं मजबूर हूँ आज नको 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 करो जी हाओ हाओ करो जी मुझे अतीम पर रह्म खाओ खुदा तुमको फल नहींगा आओ आओ समझ के न और अभी भी नहीं समझे तो कहो कान में बोलू नको नको कान में नको नको समझ गया इसका मतलब आज भी हाओ हाओ मेरा क्या नजीब रहे मैंने अभी तक सुहाग रतनी मनाई और उदर छोटे चौदरी को देखो एक शादी के बाद दूसरी शादी का शगुन ल सल्दी भी मजे सर लगा रहा होगा साला बना माजा में जोले अना रोग कले बना कंगिना सवारे चमेली चले मरिया ले ले देरे कहा डाले ले मया प्यारे ले देरे कहा डाले ले इतना डर क्यों गए मैं तो सिर्फ हर्दी लगा रही थी कोई कफन नहीं पैना रही थी यह रही वो जेवरों की लिस्ट जो दीवान सहाब ने दिये थे और साथ में मांग ठीका भी है जो इनकी बैन से ही क्या है जो भी दिया है हम सब लोटा देंगे वैसे भी विकारियों के हम कोई चीज नहीं रखते भीकारी तो खाली हाथ भीक मांगते हैं मगर आप लोग तो अपने ही बेटे को कटोरी की तरह आगे बढ़ाते हो और भीक मंगवाते हो देदे बाबा बेटे के नाम पे आ आप सब पर चलिए वकीर साथ जाते जाते एक बात सुन लो आज तुम्हारे बाप के मॉडर केस की तारीख है मैं कोट भी जाओंगा और वहां से बाईजद रीहा भी हो जाओंगा आगे के लिए इतना याद रखना अगर तुम बहनों ने ज्यादा हाथ पैर बाहर निकाले तो दिवान साब की तरह तुम दोनों को भी खून से नहला कर दुलन बना दूंगा यह द्वार पे खड़े हैं और इन्हें हमने द्वार चेकाई नहीं दी इसलिए इतना नाराज हो रहे हैं लीजे द्वार चेकाई पता जी आपका अत्यारा बहुत खुश है कि वो आज कोट से रहा हो जाएगा लेकिन मैं ऐसा नहीं होने दूंगी उसने सेल्फ डिफेंस के कानून का साहरा लिया है मैं भी उसी कानून का साहरा लूंगी ताकि साब भी मर जाए और लाठी भी ना तूटे विवांग साहब ने जो कुछ किया और बाद में जो कुछ हुआ उस अब यहीं हुआ जैसाब आपने विदा देखा था तो अब बोलने के लिए बचा क्या है जो गीता पर हाथ रख कर कसम खाओं कुछ ऐसी बाते भी कहनी पड़ेगी जो इस अदालत में नहीं हुई थी हम ठेरे गरीब लोग हमारे पास ना तो दहेच देने के लिए रुपए है और ना ही वकील की फीस के लिए इसलिए मैं खुदी इस केस की पैरवी कर रही हूं मैं जो कहूंगा सच कहूंगा मिस्टर अंकुष आपको एक वादा करना पड़ेगा कि मैं आपसे जो कुछ भी पूछूंगी आप उसका जवाब बहुती शांती से दीजेगा शांती से ही जवाब दूँगा घड़क मत जाएएगा जी हरगीज नहीं सुनाने आपकी माँ वैश्या थी या नहीं मेरे इतना समझाने के बावजूद कि शांती से जवाब दीजेए जब मैंने इनसे यह कहा कि इनकी माँ वैश्या थी जो एक सच है तो यह भड़क उठें तो बताएए यूर उनर मेरे पिता दिवान सहाब को उस वब गुस्सा क्यों नहीं आता जब उनको वैश्या का जान वो भी इस भरी अदालत में चीक चीक कर सब के सामने मिस्टर अंकुष आप रिवॉल्वर अपने पास हमेशा रखते हैं या नहीं रिवॉल्वर हमेशा अपने पास अक्सर वो लोग रखा पड़ते हैं जिनके पास बहुत सारी दौलत होती है या शोहरत दौलत तो आपके पास हैने क्योंकि चरस पीने के लिए पैसे भी आपको ससुराल वालों से भीक में मांगने पड़ते हैं अब रही शोहरत की बाद तो इतना मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि आधी रात के बाद कली के आवारा खुत्ते आप पर भौकते जरूर हो आपके पास न तो दौलत है न शोहरत फिर अपने पास रिवॉल्वर रखने की वज़ा क्या है वज़ा ये है कि आप एक घटिया किसम के इंसान है आप घुंडे हैं तू मुझे घटिया इंसान और घुंडा कह रही है मैंने तो फिर भी कुछ अच्छा कह दिया आपके ससुराल वाले तो आपको कुछ और ही कहते हैं क्या कहते हैं वो आपकी सास आपको नामर्द कहते हैं उनका कहना है कि जो मर्ट अपनी जूटन पर पलते हैं इसलिए आप उस वफादार कुट्टे की तरह हो गये हैं जो मालिकों के कुछ कहने से पहले ही भौकना शुरू कर देता है बताइए दीवान साहब ने आपसे कुछ कहा था नहीं चौदी खांदा ने आपसे कुछ करने के लिए कहा था नहीं तो फिर आपने गोली क्यों चलाएं जो अपनी जिंदगी अपनी खुशी से जूतन और उत्रन के सारे गुजारता हो वो हर राग पिकने वाली उन बाजारू और तो से भी ज्यादा गंदा और घिनोना होता है ए ए बहुत बोली अब आगे बोली रख तो बस बस रहने दीजे मुझे मठ डराईए मुझे मालूम है कि दुनिया में ऐसी कोई दवा नहीं बनी है जो आप जैसे नामर्द को मर्द बना सके अराम साधी मैं तुझे यह अदालत है यहां किसी को धमकी देना अदालत की मरिय आये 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 निरंजान चादरी कौन है मैं आये मेरे साथ आये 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 बुरा मत मानी पुरानी सासुजी, सही चीज, सही जगा पहुची जाते, कोई कुछ भी करो तेरे बहन और भाई, लगते हैं मुझे कसाई हो, क्या ये बेर की बत्ती जलने देंगे के नहीं अरी बोली शब वो बोली संगम होगा के नहीं पीन मेरी बैने और चार मेरे भाई, साथु हीरे मेरे अबबा बाबाजी का माई आपके जो दिखाएगा तुचरी में दुलाई, ये जाएगे बापा संगे ये दुलाई पेसे बढ़ू मैं प्यार का पहारा, कर दिया सुनने है मेरा तबाडा सोचा ठाके शादी करके एश करेंगे प्यार वाला चेक हम क्या शुकरेंगे आजी हाँ, अरे आजी हाँ बच्चा बच्चा जहरी लगे बच्चा बच्चा जहरी लगे लाई है देज में इन्हें का है तु बापू के घर से आजी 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 ओ, इन ससुरों को देखा तो ऐसा लगा इन ससुरों को देखा तो ऐसा लगा जैसे काटों के जाड जैसे जहर के पहाड जैसे डेंगु वुखार जैसे पिछों के हार जैसे रावण के रूप जैसे नीम का सूप जैसे दुश्मन ने दी हो कोई बदुआ हो तुझे पिटने को दिल करता है तुझे पिटने को दिल करता है जो भी मूँ में आई भगता है तुझे पिटने को दिल करता है साथ उल्लू पड़े पड़े घूरे हमको खड़े खड़े साथ उल्लू पड़े पड़े घूरे हमको खड़े खड़े सच सच मैं कहती हूँ सुन्दो अजी काड़ेंगे तंपू यही पे सभी रात भर मुए मिलने न दे दीदे देखाए बड़े बड़े कम वक तो कम वक तो फुटो कहीं मिया बीवी को जरा छोड़के खेले का पटी अर्मान दिल में आओ खुशेडू तुम्हे दापों के बिल में ख़टिया के नीचे क्या है पर्दे के पिछे क्या है ख़टिया के नीचे भाई पर्दे के पिछे बहना ये मेरी आंक गितारे ये मेरे घर का गहना हायो रफा मैं क्या करूं कहां मरूं चुप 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 अरे चुप ओडीदी बोलो ना ये कुंडी खोलो ना कि बबलू रोता है बुदू नहीं सोता है कि चिंकी लड़ती है मुझे तंकरती है कि चुटकी दरती है कि देखो चिंटू को खासी आजी है ओडीदी बोलो ना ये कुंडी खोलो ना ओडीदी बोलो ना ये कुंडी खोलो ना नमस्ते सेर जी आप अंकुष चौदरी के शराद में नहीं आए मैं खूनियों और बदमाशों के शराद में नहीं जाता तब तो बहुत अच्छा किया आपने अब जो होना था वो हो चुका अब जो होना है वो हो जाना चाहिए शादी की नहीं तारिक निकलवाले ये शादी आब नहीं होगी नहीं नहीं ऐसो मत करें सेर जी अमने जो कह पढ़ता हूं पाव पढ़ता हूं हमारी कि इजद का कुछ तो ख्याल कीजिए अरे पंडित के कहने पर हमने तुम्हें गंगा जल समझा था लेकिन आप पता शला कि तुम गडर का वो गंदा पानी हो जो केमिकल डालने से अभी साफ नहीं होता चले जाओ यहां से आज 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 मिले प्याले प्याले बच्चों अच्छा पापा भी चलेंगे बिल्कुल चलेंगे रहीम चाचा रहीम चाचा की यह पच्चों को सब आइसक्रीम खिला दोने चाहिए यह बहुत सब्सक्र रहे हैं जा पिटेंगे जा चलो सुनिये आप नाश्ता कर लीजिए मैं नहाने जा रही हूं मुझे आपसे बहुत सारी बाते करनी है जिसके लिए यह जगा मुनासब नहीं हम कई और मिलेंगे देखो पूरे एक महिने के बाद मेरी बीवी और बच्चे घर लोटे हैं आज मैं घर से बाहर निकली नहीं सकता मिस्टर राज हम दोनों ने यहां एक रात गुजारी हैं जो शक मेरी ससुराल वालों को हुआ वही शक आपकी पत्नी को भी होगा अपनी पवृत्ता का सबूत न तो मैं दे पाए थे और न आप दे पाएंगे जिस तरह मेरी दुनिया बरबाद हुई उसी तरह आपकी दुनिया भी बरबाद हो जाएगी अगर आप इस बरबादी से बचना चाहते हैं तो यह रहा मेरा पता हूँ कर दो एक बात याद रखना अगर तुमने मेरे परिवार में सरा भी सहर खोलने की कोशिश की तो मैं तुम्हारी कहान ही खत्म कर दूँगा खुद तो मेरी जिन्दगी में तूफान बन कर आ है और तिनका तिनका बिखेर दिया और आज जब खुद के घर में जरा सी हवा चली तो पत्ते की तरह काम गये और रिवॉल्वर निकाल लिया चलाइए गोली चलाइए गोलियों से न तो कहानी खत्म होती है और नहीं पाप मिटता है बहादुर हो तुम्हें गोलियों से डर नहीं लगता जिस औरत का न भाई हो न बाप न शोहर न समाज वो औरत औरत नहीं रहती लाश बन जाती है और लाश गोलियों से नहीं डड़ती और इन सब के जिम्मेदार तुम हो मैं तुम्हारी बर्बादी नहीं चाहता था फिर मुझे बर्बाद क्यों किया मेरी एक बेहन थी राधिका वो निरंजन से प्यार कर बैठी और उससे शादी करना चाहती थी लेकिन निरंजन ने उसे ठुकरा दिया और उसने आत्मा हत्या कर ली मैंने अपनी बहन की चिता पर कसम खाई थी कि मैं निरंजन को कभी शादी शुदा जिन्दगी का सुक भोगने नहीं दूगा तुम्हारी वज़े से उन्होंने मुझे बच्चलन आवारा साबित करके घर से निकाल दिया मैं एक भव नहीं रही मेरा बाप नहीं रहा मेरा बच्चा नहीं रहा मिस्टर राजेश्वर तुम्हें पेटी एक भव और एक मा दिरों के मुझृम हो सच मुझ बदले की भावना में मैं अंधा हो गया था मैं ये सोच भी नहीं पाया कि जो आग मैं लगा रहा हूँ वो और किस किस को चलाएगी मैं तुम्हारा कुनेकार हो पूजा तुम मुझे जो सजा देना चाहो दे सकती हो अब मैं हर कीमत पर उनसे बदला लेना चाहती हूँ और इस बार अगर कोई भी कीमत चुकानी पड़े तो वो कीमत मैं चुकाऊंगा राम उतार की बीवी खेतों पर काम कर रही है क्या चल्ब मिल्यो केरी इतनी हिम्मत निकल जा मेरे केट से यह तो हमारा केट है चौदरी जी अरे तुमारा था अब ये मेरा है राम अवतार ने 20,000 रुपए का करदा लिया था जो सूस समेथ 50,000 रुपए हो गए थे ये कर चुकाने के लिए राम अवतार ने मनने से पहले सारा केट मेरे नाम कर दिया था आप जूर बोल रहे हैं चौदरी जी अरे मैं जूट बोल सकता हूं लेकिन ये कागजा जूट नहीं बոल सकते हैं ये दखें मुक्या जी यह देखें राम मवतार क्यां गोटए का निशान देखें अां भाई कागजा तो पक्ऴ है आई बिलो निकाल इसे रहे निकाल जो निकलो फागो खाल दिया चौदरी तुझा भागवान कभी माफ नहीं करेगा चौदरी जी ओ चौदरी जी मैं यह पूछ रहा था कि राम आउतार जी की तो तुमसे पढ़ती भी नहीं थी वह तो तुम्हारे दरॉले पर थूखने भी नहीं आता था मतलब आता नहीं था फिर उसने करजा क कभी लिया तुमसे और बो कागजात पर निशान कब लगाया बीच में मत बॉल कुमाल है और बन्ने में भी बीच में बोलते हैं मगर आप उन्हें कुछ नहीं डौटते हैं हाँ नहीं डाटता इसलिके वो मर्द है तो मर्द है क्या मुक्राजी साले को क्या मालूम कि राम मवतार एक रिजद्दार आदमी था और हर रिजद्दार आदमी कभी किसी के सामने नहीं हमेशा चुपकर करदल लिया करते हैं क्यों मुक्राजी जब आपकी बेटी की शादी हुई थी तब आपने भी तो हाँ चबद सब सच कह रहे हैं पंचायती करने आया था ताला इतन देखो साई अगर दो दिन के अंदर तुमने फैक्टरी नहीं खरीदा तो मैं किसी दूसरे को दे दूँगा अरे तुम भी खामका की दमकी देते रहते हो मुझे अच्छी तरह मालम है कि इस फैक्टरी खरीदे वहला कोई दूसरा नहीं है अरे आपका खयाल गलत है साई द अरे बहार है ना यह तो अभी पूरा पेमेंट देने को तयार है लेकिन मैंने आपको जबान दी है इसलिए दो दिन दे रहा हूं और बिजनिस में जबान की बड़ी कीमत होती है अड़े आप दोनों एक दूसरे को हलो भी नहीं बोला है आपको दो दून के अंदर पैसे मिल जाएंगे आपको देखते ही निरंजन की आँखों में खून उतर आया था और उसे देखते ही मुझे अपना खून याद आ गया था उसका मूड देखकर तो ऐसा लगता था जैसा वो आपको मारी डालेंगा यह काम तो वह पहले ही कर चुका है तो दुदानी अब तो उसके मरने के दिन हैं अब तो इस फैक्ट्री को खरिना जरूरी हो गया है वो भी उस फैक्री को खर रखने के लिए एक मा कुछ भी कर सकती है यह रहे 10 लाक रुपे तेरे पिता जी को मालूम नहीं पढ़ना चाहिए कि हम लोगों ने पैसे निकाले परना वो जिंदाई चिता पर लेट जाएंगे यह रहे 10 लाक रुपे कैश और यह रहा बैंक का 20 लाक रुपे का चेक पैम मिस्टर निरंजन बहुत-बहुत मुबारख हो अड़ भाई काउंगे चिलेशन हाँ आप यह बताइए कि आप यहां रिपोल लिखवाने आये हैं यह आंसू पच्वाने अगर तो आंसू पच्वाने आये हैं तो यह लीजिए रुमाल पूची आंसू और दभा हो जाई है उसक्ता पूचिता मत करो इतना याद रहो मिया चिंटा और चिता में एक चिविंदी का फरक है अगर आपने इनको दस लाक रुपर दिलवाकर चिंटा से छुडकारा नहीं दिलवाया तो यह चिता पर लेड़कर अपने जान देंदेहें मरने की तब सोचना जब घर में प और आत्मा को शान्ती भी नहीं मिलेगी कि किसी पर शक्त कौन से बारू ए बीच की मानना करें दो पर दो काम है जरूर इसने ही चुरॉय होंगी चल फोट लिकाल मेरी गॉलिया नहीं है ना हां भुलू तेरा नाम है हो मेरा ही नाम है मैं नहीं हों बहुत बड़ा हरामी कि इसने तो मेरी मार खाता ही भूगें भी तुमुरी गाने लगते हैं कि इसे मत मार यह सर तो क्या इसका चुमाल हूं मेरी एक बात सुन लिजे सर तीवी सीरियल महा भारत तो आपने देखा होगा भीश्म पितामा की मौत की वज़े एक छक्का था आपका नाम भी भीश्म है और यह एक छक्का इसलिए कहता हूं कि प्यार से काम लिजिए मेरे लाल यह प्यार करने की कोई रुमांटिक जगा नहीं है यह पुली स्टेशन है प्ली स्टेशन समझे आजकल बहुती भी देखता है जा और चौदरी साब थाने में सर ले आना जुरूरी था क्या तो अपने सर को कहां रखू लेकिन सर आप टकले कपसे हुए और चौदरी साब यह टकले का सर है ना कुस्से का सुच बोड है सुच बोड जिसके 24 बटन आ शुकर करो आप बच गए क्योंकि आप भी तो टकली है ना लेकिन मैं उस साले को नहीं चोड़ूंगा अब बता तुने रुपय लिये या नहीं नहीं मैंने कुछ नहीं किया बगवार की सब्सक्राइब कुछ नहीं किया यह जूट बोलता है इस्पेक्टर तू ऐसे नहीं मानेगा नहीं मैंने चोड़ नहीं किये निरंजन बाबू आप यहां जी आज मेरी फैक्टर का महरत है तुम यहां मंदर का दुवार पूजा क्ले खुला रहता है लेकिन मेरे घर का दर्वाजा तुम्हारे लेक कभी नहीं खुलेगा वो घर नहीं किराय का मकान था मेरे लिए जब रहने की कीमत नहीं चुका सकी तो निकाल दी गई हर एक के जीवन में कुछ न कुछ सालु कले बनवास का समय आता है और इसे तो काटना ही पढ़ते हैं तो तुम यहां बनवास काटने अई हो हाँ तो काट दी रहा हूँ इसलिए कि तुम्हारे बनवास का कोई आंग नहीं होगा। क्या इसलिए जह मेरा राम ही रावन ए। मैं किसी का राम नहीं और नहीं राम बनना चाहता ह। यह दुन्या राम लीला नहीं महा भारत है। यहां जीतना ही धर्म है और किसी भी कीमत पर जीतो। छोटे चौधरी, किसी भी कीमत पर जीतने वाले, अक्सर जीत कर हार जाते हैं लेकिन मैं कभी नहीं हारूंगा आपकी बारात मंडप से वापस आ गए, कलपिता की साड़ी सफेद हो गए आपके बाप की पगड़ी उच्छा ली गए, क्या कर लिया आप में? तो तुम यहाँ बनवास काटने नहीं, बदला लेने आया हो, देखता हूँ तुम बदला कैसे लेती हो पाप का घड़ा अगर भर गया हो, तो उसमें कंकर मारने की जरूरत नहीं पड़ती, वो घड़ा खुद ही फूट जाता है चोटे चौधरी, और अजब तक रोती है, तभी तक कमजोर होती है आज मेरा सपना पूरा हो गया, यह सपना कभी पूरा नहीं होता है अगर मेरी माने मेरा साथ ना दिया होता है विकार में ही मेरी इतनी तारीफ कर रहा है, मैंने किया ही क्या है बस चौधरी जी की तिजोरी से 10 लाग रुपे निकाल कर इसको दे दिये, और क्या-क्या आप लोग भी कमाल करते हैं, एक ही घर में रहकर एक दूसरे की चरी करते हैं और छूटी रपोर्ट लिखवा कर बचारे बिलू को पिटवा दिया जानते हैं, आप लोगों पर उल्टा केस चलेगा, और तोर पुलीस भी आप पर चार्ज लगाएगी अब तो सिर्फ आप लोगों को भगवान ही बचा सकता है ये क्या है? आप ही ने कहा था ना, कि आप सिर्फ भगवान ही बचा सकता है हाँ, हाँ, मैंने कहा था असली है, आपको भाषा का ग्यान बहुत अच्छा है आपको भी भाषा का ग्यान बहुत अच्छा है वो तो है अच्छा, तो हम चलते हैं जाहिन, जाहिन, जाहिन मुकिया जी, मेरे बेटे बिल्लू को बचा लीजे आप तो आपको भी मालुम हो चुका है कि वो चोर नहीं यह क्या है पुलीस से किशी को बेज़दद करवा की पिढ़आ देदे यह तो सरा-सर जूल्म है मुखिया जी आज आपको इंसाफ करना पड़ेगा यहां की पंचायत जब यहां की माओं को यहां के बेटों को यहां की बेटियों को इंसाफ नहीं दे सकी तो आपको क्या इंसाफ दे पाएगी बताईए मुखिया जी चौधी परिवार के ताल पर यहां का समाज कब तक ठु हो गया है मुख्या तुम लोगों ने गाव में यह पंचाती विचाती क्या लगा रखी है चला पूटा यहां से अदब से बात कीजिए यह कोई की उन्हें दोशी नहीं माना। उनके खिलाब कोई कारवाही नहीं की और बंक्रविये के उनके खिलाब इसी ने कंप्लेंट नहीं लिखवाई तुम एक्शन गेज़े लेता। मैं लिखातीय। मैं लिखता। ताने में जाकर हवल्दार को लिखवा दो। ये कंपलेन तो आप लिखने पहने पड़ेगी। और अभी। तुम कोई जिला मचिस्टेर नहीं हो जो मैं तुमआरा उकमन ही? अब तो हवल्दार नहीं कंपलेन लिखेगा। तो मुझे ही मजबूर होकर लिखना पड़ेगा जाब यॉर अंडर अरस्ट गाउंवालों का प्रेशर है एक दिन के लिए आपको गिर्फतार करना ही पड़ेगा कैसी लगी नई सुसुराद सिगरिट जला लीजे थोड़ी शांती मिल जाएगी निरंजन बावु आपने जो आग लगाई है वो फूक मानने से नहीं बुझने वाली बोल ले जो बोलना है आज तेरा वक्त है कल मेरा वक्त भी आएगा वक्त आएगा? आप तो कहते थे की वक्त आता नहीं लाया जाता है लगता है अंदर से बहुत तूट गए है छोटे चौदरी चाहे जितना भी तूट जाओं जमानत पर तो छूटी जाओंगा फिर ऐसी आग लगाऊंगा जिसे बुझा कर मुझे जरूर शांती मिलेगी एक बात याद रखे छोटे चौदरी जिंदगी का खेल जल्दबाजी से नहीं खेला जाता जो खेलते हैं वो अनारी होते हैं और जो अनारी होते हैं वो अपने ही पाव में कुलारी मार लेते हैं क्या पानी लाओं आपके लिए गलास चौप अरे आग लगे उस इंस्पेक्टर को मेरे बेटे से पैसे भी खा लिया और उसे गिरिफतार भी कर लिया फगवान करें मरने के बाद उसके मुह में आग देने वाला कोई ना हो उसकी लाश को चील को हुआ एक कुट्टे नौच नौच के खा जाए खच खच कीना लगे उस को अरे ख़म ना मत भाग गयाभन सब ठीक हो जाएगा क्या ठीक होगा अनौसमानूज का चेहरा जो नजर आ गया सब इसी का किया करा है इंस्पेक्टर के अंदर इसी में जहर भरा होगा जहर तो नागिन के पास होता है हम इंसानों के पास तो सिर्फ आसु हुआ करते हैं कमीनी वैसे तो कहने को है ये मेरी राम कहानी पर हर एक लड़की को लगेगी ये जानी पहचानी देखो जी देखो ये मेरी ससुराल है कहते हैं लोग के दाल में है काला लेकिन यहां तो फूरा घोटाला सारे घे सारे ही दाली ये दाल है ये मेरी ससुराल है अरे लड़के की शादी में वंड़ा दाए देखर हम जापा जले हम जापा धीर धीर होता शुरू मेरे निकास ले ग्रामा घर में दुलहन जब आती हैं कितने शगुन मनाते हैं कहले फूलों की बारिश करें फिर ये बिजने गिराते हैं इससे बहु के लेकर हम परती हैं हर दम बेटे के दान धर को बना लेते हैं ये एक महा भारत का मैदान और यहां पर मिलता है सड़ा हुआ माल अरे करते हैं लड़की का जीना ये मोहाल ये खोटे कर्म है करते नहीं भगवान से डरते अरे करते हैं किना जंगा ओंदा जे मावर की मुंदी साथ तेक मैं जूट बोल लेया तेक मैं कुफर तोल लेया तेक मैं जहर खोल लेया कोई ना भई कोई ना भई कोई ना भई कोई ना बले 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 जब जब स्टो फटे कोई तो सिर्फ बहू क्यों चलती है दरिया या कोई में डूब के सास ननग नहीं मरती है कोई लो क्यों नहीं मरती है ऐसे की हां तिरस के मां पाप को सा जाता है ये है ची इस तरह इसमें कोई करस नहीं खाता है लगता है के बहुशब्स में ही शायद कोई गल्ती है जरी ननत सास देखो ये कह की और मन्थरा है सतर भी कम नहीं रखती भर ये दुर्योधन की तरहा है बेटे की जान बचाने को बहुआ का दा लगाते है इन्हें ये खबर नहीं है के ये कितने पाप कमाते है कहत कबीरत नोबाई सादो कनी का फल पाएगा बोया पेड बबुल का तो फिर आम कहां से खाएगा आम कहां से खाएगा हाथ उठा कद पूपर वाले से मां को मैं यही दुआ ऐसा किसी के साथ नहीं हो जैसा इसके साथ हुआ सुनो नारियों जुल्म न सहना याद रहे मेरा संदेश अगर जरूरत पढ़ जाए तो धर लेना चंदी का भेश मुझको सताए अब किसकी मजाल है ये मेरी ससुराल है देखो जी देखो ये मेरी ससुराल है कहते हैं लोग के दाल में है काला लेकिन यहां तो फूरा घोटाला सारी की सारी ही काली ये दाल है ये मेरी ससुराल है ये मेरी ससुराल है और तो और ये कमीना बनने मिया कैसा नमक खडा मिकला आज कोई काम करने वाली भी नहीं मरने के लिए आरे काल सिता बाल ये भी खाल आए हाए चौद्राइन ये उमर मां अकेली ही बर्तन होने बढ़ गए अपसोच पर तुम कर भी का सकती हो तुम्हारे घर मां गंदा बर्तन भी तो बहुत हैं एक बात कहते हैं चौद्राइन वा इससे अपना काम खुद ही कर लेना चाहिए अपना काम करने से का होवत है सहत भी अच्छी रहती है और रात को नीम भी बड़ी बड़ीया आती है है ना चौद्राइन अच्छा अब चलते हैं ससुरी फुद्री की पिता जी बोल पिता जी मैं ससुराल जाना चाहती हूं अकल देर से आई जल्दी जा पर खाली हत कैसे जाओं अरे भीग मांगती जाओं क्या मतलब मतलब ये की मा बेटी ने मिलकर मुझे कंगाल बना दिया है अब तुझे कहां से तू सुबह से चौद्राइन ने कुछ खाने के लिए भीजा है कि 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 ये लो सेट जी खीर कि कि खुश्बू तो अच्छी है बहुत अच्छी है ये ले लो पिता जी कि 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 आपकी बहूं ने तु जुट बोल रहा है वो क्या है कि बहुरानी दूद्र खरीद कर बोली कि बनने में इसकी खीर बना दो लेकिन एक कुट्टा न जाने कहां से आकर टांग उठाकर उसमें पिशाप कर दिया कि मैंने उससे पूछा कि इस दूद्र का क्या करूं बोली दूद्र को बर्बाद नक्को करो इसकी खीर बनवाकर ससुजी को बिजवा दो मुझे उसकी बाद मानने पड़ी क्या इस पर कुट्टे का पेशाप है हाँ यह क्या की अपने अब क्या हुआ इस हाट्टी में मेरी छोड़े पक्षाप करती थी क्या झिंगल जा मैरे दुकानसे हाट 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 चौदराहईण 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 मैं अभी बेहरी नहीं हुई जो इतनी जोर से चिला रहे हो तुमने आज दिन में खाना क्यों नहीं भेजा यहां बर्तन कौन धोता तो मां बेटे की वज़े से तो यह हाल हुआ है कि आज गाम का एक आदमी भी हमें पानी तक देने को तयार नहीं है अब भगो पेटा मेरे लार तो यहां नहीं था ना क्या बताओं यह पूजयाने गदाओ वालों के साथ मिलकर हमें कितना सताया चुप रहाओ नहीं मैं चुप नहीं रहूंगी मैं तुम्हारी तरह थोड़ी हूं कि कुछ दे के पिशाब बाला खीर मज़े से खा गए और चुप रहे गए कौन से तीर्स यात्र से आया है कैया से आ रहा है अरे तुमें इसनी का क्या दोश है जो भी हो सबसी कर्मोल अ कफ़ल हैं बाबुजी धूसरे की बहन पेनना तो जुल्म करता और ना भगवाण तेरी बहन को विद्वा बनाता बाबुजी तुन्हे एक बाप होकर बच्चे कि जवानी में थोड़ा गुस्सा तो आही जाता है मैं तो पहले ही कह रही थी चुप रहो चुप रहो यह तुमने कब कहा था ठीक है नहीं कहा था तो आपको तो चुप रहना चाहिए था उठो उठो काम ही ऐसा करते हो कि कुट्पा भी मुझाट ले बाबुजी बाब के साथ बड़ी हमदर्दी जता रही है दिन में जब खाना पकाने और बरतन धोने के लिए मैं तुझे ढून रही थी उस वक्त कहा गई थी मतर गश्टी करने मा में मुझने को दूद पिला रही थी जूट बोलती है तू तू तो शुरू सही कामचोर है अब तक घर के क में तुमारा हाथ कोर बठाती रही तू बठाती रही चुप होजा चौद्राइन अरी ये क्या मेरा हाथ बटाएगी शादी के बाद ये बोज बनी रही मुझ पर यहां पड़ी-पड़ी खत्मल की तरह खून चूशती रहती है और क्या करती है मां तुम ये भूल गई कि म अगर बली चड़ जाए तो क्यों उसकी गिंती हीरा में होने लगेगी सूवर तो सूवर ही कहलाएगा मा मैंने तुमको चुप रहने को कहा भी था मेरी कौन सुनता है काम ही ऐसा करती हो कि कुट्टा भी मुझ चाट ले उठो रोमा चौद्राइन कुट्या पस्में रूट्टी के लिए जगड़ा करते हैं आग में तब जगड़ा करता है जब वो हार जाता है लेकिन मैंने अभी हार नहीं मानी मैं अपने हारी हुए बाजी को चीत कर दिखला दूंगा चौद्राइन हाँ गलतियां तो इंसान से होई जाती मेरे परिवार वालों से भी गलतियां हुई है सो उनकी दर से मैं माफी मांगने से क्या होगा विल्लू तो अभी तक जेल में है वो आज रहा हो जाएगा मैंने अप्रकेस वापस ले लिया है यह आपने बहुत अच्छा किया चौधरी साहब हर साल की तरह इस साल भी दुर्गा पूजा धूमधाम से मनाएंगे उसका पूरा खर्चा मैं उठाओंगा मैं और मेरे परिवार वाले ड्रामे में हिसा लेंगे कि अच्छान च्छान सज्जनों चूंकि दुर्गा पूजा का समय आ गया है आज हम द्रौपदी चीरहरं का ड्रामा प्रस्तुत करने जा रहे हैं कर दो तुम्हें रिया किया जाता है कि सर वो जा रहा है जरा उससे प्यार से बात कर लिजिए तुम फिर वही राग अलापने लगे सरा भूलिये मत कि आपका नाम भीच में है और वह एक छक्का हुआ हुआ है दुर्योधन हुँ दुर्योधन हुँ दुर्योधन मैं कोई भी बाजी नहीं हारता है तुम लोग दुरोपदी को बली भाती पैचानते हो हां भ्रातास्त्री वही मनमोनी गजगामनी मेरे के नैंडी दस्वंती और लाज्वंती है जाओ उसी दुरोपदी को शीगर ही प्रस्तोत करो जो आग्या भ्रातास्त्री अन्या है ये घोर अन्या है महराज आपको कुछ दिखाई दे रहा है महराणी महराज मा को वैसे भी बेटे की बुराई दिखाई नहीं देती मुझे भी कुछ दिखाई नहीं दे रहा है दुर्शासन तुम शिदिल क्यों पड़ गए हो जाओ आगे बढ़ो देखते क्या हो यहीं उचित समय है जब तुम अपने अपमान का बदला ले सकते हो इतिहास साक्षी है ऐसा शुबव सर बार बार नहीं मिलता यह गोर अन्याय है अन्याय करना भी कभी कभी न्याय है भीश्म पिता मा दुर्शासन कहीं आइसा ना हो कि शिकार हाथ से निकल जाए वरना कहीं मू दिखाने के योग्यों नहीं रह जाओगे जिस कहानी का आरम क्या है उसका अंध भी कर डालो देखते क्या हो उसके लंबे केश पकड़ लो जटका देकर जमीन पर गिरा दो सब भूल जाओ सिर्फ वो च्छनी याद रखो जब अपमान की धदक्तिवी ज्वाला में तुम चले थे इसका सारा गर्व दरपन की तरह चूर चूर कर दो महराज महराज घोर अन्याय अन्याय कैसा बड़ों के सजा छोटों को भूगत नहीं पड़ती है महराज महराज हस्तिनापूर की मर्यादा लुट गई कोई बात नहीं लुट जाने दो हस्तिनापूर तो बच गया मैं उसका खून कर दूंगा इंस्पेक्टर साहब कोई खास बात नहीं है लगता है मेरी बेटी भूट से डर गई है आप चलिए मैं बाद में मिलने आऊंगा आएगा जुरूर जी जी चलो भूट भूट का तो एक बहाना है मुझे तो पूरा शक है कि उसकी इज़त पर किसी ने हाट डाला है तू थी वहां तुने कुछ देखा क्या जब नहीं देखा तो कैसे बोल दिया कि उसकी इज़त पर हाट डाला गया खबरदार जो ऐसी बात अपनी ज़बान से निकाली तो मुख्या की बीवी होगी तो अपने घर में मैं तेरी ज़बान खीच लूगी हां बिल्कुर ठीक का चौद चौद्राइन जब तुहार बहू आजमी का घर मा गई थी तब तुम भी तो वहां नहीं थी तुम को कैसे बता चला कि उखीच चली गई जोद्राइन की बात ठीक नहीं है अपनी आउलाद के किये पर तो मखमल का परदा और दूसरे की आउलाद अगर हीरा भी है तो उसे पेकार कच्रा कहकर पूरे गाउं में दुनिया में धंडोरा पीतना मैं अपने दुश्मनों को अनाश करने के लिए साल में एक बार हवन जरूर करवाता हूं मैंने भी कसम खाई है कि बिल्लू की लाश देखने के बाद ही वंदना का चेहरा देखूंगा सारे फसाद की जड़ तो है ये हर मात घूम फिरका मुझपरी क्यों चलियाती है इसलिए कि तुम्हारा ये फैसला था ना तक द्रौपदी चीरहरन करेंगे हो गया ना चीरहरन और रोल भी करेंगे अंधे वित्राष्ट का मैं पूछती हूं कुछ करोगे ये अंधे बने रहोगे अरे कुछ करना आ है इसलिए तुनके पास आया हूँ अरे ये क्या करेंगे इनका तो हमसे जादा बुरा हाल है वेरा बुरा हाल है वो कैसे अरे मेरी बेती का चीरहरन तो एक छक्के ने किया मगर इनका चीरहरन तो एक दो टके की छोक्री ने किया वो भी पूरे गावालों के सामने जबकि ये पुलिस की वर्दी भी पहने कि मैं भी उससे बहुत ही भ्यानक बदला लूगा हानेदार साब बदला तो हमें भी लेना है उससे और ऐसा बदला जिसमें आग भी होगी और धुआ भी आप चिंता मत किजिए तो फिर आप बिल्लू की चिंता छोड़ दें मैं उस साले को टपका डालूगा जब प्रिश्मन का बटवारा हो ही गया तो जल्दी सुनका निप्टारा भी कर देना चाहिए वह साला छक्का है का शाम को पूजा की छोटी बहन नेहा की मंगनी है वह वहीं मटक रहा होगा माइन माइन मुझे रुप तेरी बोले रहा है काजा माइन माइन तेरी बोले रहा है काजा जोगन हो गई तेरी दिलारी मन जो भी तन लियादा सब्सक्राइब कर दोले रहे हैं अ भी कि आपका नाम भीच में और आप बोले रहे हैं ये भी भूल गए कि महा भारत में भीश्क की मौत की वज़े क्या थी इनकी मौत का समय आ गया कि ये कबाब में हड़्दा क्या आ गया और अजे मालूम है कि तू अंदर से क्या है और अब चल्ड देखो जी धक्का मारो या मुक्का जब तक कि पूजा दिधी मंदिर से नहीं आएगी हम कहीं नहीं जाने वाले हाँ तुम्हें पूजा दिधी पर बहुत घुबंड है ना आज तुमसे भी बुरा उसका अंजाम होने वाला है बिल्चान अएगाँ हम्हेंप इसले मेरे इसले मेरे मेरी शकल गौर से देख यम्राज से मिलती है जल्दी से मेरी नजरों से दूर हो जा वरना गोली मार दूंगा जाओ मेरी झाल दूंगा पाओ झार खरो, प्रिया खारो! अरे देखते क्या हो जल्दी जल्दी इस पर लखड़ियां डालो अरे मेरा तो दिमाग खराब हो गया था जो तुझे तलाग दिलाने के चक्कर में उल्ची रही घर की लखड़ी घर का कफन सस्ते में काम हो जाता तुझे तो बहुत पहले ही जिन्ता चला देना चाहिए था अच्छा करती आज इस तरह सुहागन तो मरती हाए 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 देखो तो मुझे कैसे फूल जड़ रहे है अभी से मनने का जगा भीड़ा नहीं आप लोगों ने तो मुझे पहले ही मार दिया था आज तो सिर्फ जल में आप गीड़े ही तुझे कैसे फिर्फ भीड़े करता मaking स मी ने पतkraft मार भीड़ेए म는 ने तो में हाए है सुहाए ने तो सी रिदुफ धर देकलिए जयार फ propose एकत भीड़े है.. मैं आपके आगे हाथ चुलती हूँ मेरी दीदी को भात मारी है तेरी दीदी तेरे सामने मरेगी समझे मैं भी अपनी दीदी के साथ जान दे दूंगी जेड़ फूर आ Колे, जेड़ फिरे साथ पर जेड़ आ helpful कि नमक्ख अराम तू अभी तक जिन्दा है कमी ने इंस्पेक्टर से तो बच गया लेकिन मुझ से नहीं बचेगा तो जाने भी दो छोटी चोदरी बात आगे मत पढ़ाओं वरना ये गाउवाले कहेंगे कि आपके सामने नाचने वाला लॉन्डा आपका जी चाजी बन गया हाँ यह क्या पूजा जिदी जिंदगी लूटने वाले से ज्यादा कमी ना इज्जत लूटने वाला होता है निरंजन बाबू किसी ने आपकी बहन की इज्जत लूटी तो उसके लिए मौत की सजा जबकि आप खुद दूसरे की बहन की इज्जत को इज्जत नहीं समझते हैं कि आपके लिए भी मौत की सजा नहीं होनी चाहिए नहीं नहीं ऐसा मत करो मैं तुमारे आगे हाथ चोड़ती हूँ अब क्यों रो रही है तो तो नागन है तो फन मारकर खड़ी हो जा और डस ले मुझे डस चोड़ते मेरी मा को पुझानी हमें माफ कर दे अगवाई के लिए माफ कर दे अब आसू दिखा रही है जब मुझे चिता पर लेटाकर तेल छिड़का जा रहा था जब मेरी बैन को रखेल बनाने की बात की जारी थी उस वक्त का गय थे या आसू का गय थी तेरी ममता गिरगिर कितरा रंग बदलने वाली ओरत खबरदार छोटे चौधरी आज तुम लोगों का जुल्म हद से आगे बढ़ गया है और जब जुल्म हद से आगे बढ़ जाता है तो उपर वाले का इंसाफ होके ही रहता है तो यह मामलत छोड़ दे उपर वाले पर हमने जैसा किया है वहीं इंसाफ करेगा यह भी तेरी एक चाल है नागन लेकिन मुझे उपर वाले पर पूरा भरोसा है कि वह सही इंसाफ करेगा और जरूर करेगा यह ले चौधरायन अगर दम है तो उठा रिवॉल्वर और गॉली मार दे मुझे यह नहीं रुक जा चोटे चॉदरी… बिली कौधसरी यह लेकि पकाःत क्याएव पर पर कि पवित्र बंद में है आज कमज में आया है और सभी कुछ जूटा है हर रिष्टे ने लोटा महंदी तोटी पीसी छनी घुली रजी तब रंग लाल हुआ और का भी इस दुनिया में महंदी जैसा हाल हुआ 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 है य्या उवित्र दुनियाओ कर दोटनी ओंध वह भी कि Pयो Hz बेख सफे किंस आग लिट्याम प्रिए हुआ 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 हुआ